प्रशिद्ध भूत नाथ मंदिर किया वही सावन की साथमी सोंबारी पर ब्रत और पूजन करने वाले सिप भक्तों ने भी दूद एवं गंगा जल के साथ बिल पत्र धतूरा फल फूल चड़ा कर महादेप की पूजा कर मनुवांचित फल की काम ला की बतादे कि इस वर सावन मा में अधिक मास के कारण आठ सो सोंबारी का ब्रत नहीं रखा जबकि पुरसुत्तम मास के बाद आने वाली सोंबारी पर सभी सिवालियों में सध्धाल्मों की भारे भी उम्र गई इस दोरान पूरा मंदिर और सिवाले परिसर भगवान सिप के जैगोश से गूनिता रहा और पूलिस महिलाओं के साथ इं मंदिर में बाबा अज गैविनाथ की पूजा के लिए सिव भक्तों का जन सलाव उमर पड़ा जहां सरध धाल्वों ने भूले नाथ का उत्तरवाईनी गंगा जल से जलाविशे किया सावन की शोंबारी को लेकर विहार जहरखन उत्तर परदेश नेपाल बंगाल और दिली समेत कई जगों से सिप भक्तों और कामरिया अज गैविनाथ धाम पहुंचे जहां सरध धाल्वों ने गंगा में डुपी लगा कर भूले नाथ की पूजा की वहीं इसके बाद कामरिया उत्तर वाहिनी गंगा का जल लेकर भगवान सिप का जैकारा लगाते हुए पाइदल और वहनों से देवगर बैदनाथ धाम जे उत्र लिंग पर जलाविशे के लिए रवाना हुए इस दोरान अच्गैविनाथ धाम से पूरा कच्ची कामरिया पत और बावा धाम का मारग बोलवम एवम हरहर महादेव के जैकारों से कून इता दिखा इसको लेकर जलाविकारी सुबरत कुमार सेंड के निर्दे सानुसार अच्गैविनाथ मंदिर से कच्ची कामरिया पत तक सिब भक्तों की सुविधा के लिए तमाम तरकी बैवस्था की गई है जिसके लिए सीओ अमितराज, नगर परिसत के कारपालक पतादीकारी अविनब कुमार, पुलिस पतादीकारी और जिलावं प्रखंड के सभी पतादीकारी तीन अलग-अलग सिप्ट में ड्यूटी कर रहे हैं वहीं अज गविनात मंदिर के महंत प्रेमानंद गिरी ने सावन के साथ में सुमारी और नात पंचमी की सभी सी भक्तों को सुपकामना देते हुए आपसी सदभाव के साथ स्रावनी मेला को सफल बनाने की बात कही सावन के पावन महिने में इसका बहुत महत्व है लोग ओम नमस्षिवा ओम नमस्षिवा पूरा रास्ता गुंचते जा रहे हैं और महा मिर्तुन्जे जाप का जाप करके अपना संकल प्रते हैं सभी आस्था जिनका जो मनुकामना होता है और महा मंत्र का जाप है वो जबते हो जाते हैं सारे मनुकामना उनका पूर्ण होता है बागलपूर के सुल्टान गन्स्थाना चेत्र अंत्रगत साहवाद गाउनी वासी सुजीत कुमार जाने अपनी पत्नी प्रीती देवी पर अपने ही बच्चे का अफरन कर लेने का आरोप लगाया है इसको लेकर सुजीत कुमार जाने कहा कि उनकी पत्नी प्रीती देवी से उसका घरेलू विवाद चल रहा था जिसको लेकर कुछ दिन पुर्वा आरोपी महिला प्रीती देवी नवगचिया इस्थित अपने माई के चले गई थी वहीं इसके बाद से उसके पुत्र अंस कुमार का भी कुछ पता नहीं चल रहा है जिसको लेकर सुजित कुमार जा ने अपने भाई संजीब जा और पत्नी पर सग जताते हुए कहा कि कुछ दिन पुर्व संजीब ने उसके बेटे को भगा देने की धम की दी थी जबकि प्रीती ने अंस को फोन कर नानी घर ले जाने की बात कही थी जिसके बात से बच्चे का कुछ भी पता नहीं चला है इधर अपने पुत्र के नहीं मिलने से परिशान सुजित कुमार ने सुल्तान का स्थाना में सिकायत दर्ज कराई है जिसके बात पुलीस मामले की जाच में जुड गई है वहीं पूरे मामले को लेकर पुलीस ने कहा कि बच्चे की तालास की जा रही है और जल्द ही अंस को बरामत कर लिया जाएगा धागाषाया जाखावत थाना सोल्ताग है जिला भागाव पुर्ट अपोर्त पर जिला खाने जाने को लान। भागाव जिलाधिकारी जिलाण तमबाकु नियंतरन समनवा शामिध्व का थ्याक सुब्रत कुमार सेन् दक्षिता में त्री अस्तरिय चापामार दस्ता के सदस्यों सरकारी पदादीकारी और अन्य धारकों के लिए जिला अस्तरिय उन्मुखी सब परसिक्षन कारेसाला का आयोजन किया गया कारिक्रम में त्रियस्तरिय च्छापमार दस्ता के सदस्यों के साथ जिली के सभी परसासनिक पदादिकारी और पुलिस के अधिकारी भी सामिल हुए इस दोरान डियम ने कहा कि तंबाकू के सेवन से ना सिर्फ सहत पर इसका दुस्परफाव पड़ता है बलकि काफी आर्थिक नुकसान भी होता है और तंबाकू सेवन से दूर रहकर जीवन के साथ आर्थिक नुकसान को भी बचाया जा सकता है के लावा जिला अधिकारी ने तंबाकू नियंतरन के लिए छापामार दस्ते को जरूरी दिसानिर्देश देते वे कहा कि सैक्षनिक संस्थानों के सौवज के दायरे में स्थित सभी तंबाकू उतपाद बेचने वाले दुकांदारों को हटवाया जाए और सभी अधिकार के कारियाले में तंबाकू मुक्त छेतर का बोड लगाकर नियमित रूप से छापे मारी करने के साथ सरकारी निर्देश और आम लोगों के हित का ध्यान रखा जाए कारसाला में डिडी सी सिविल सर्जंट तंबाकू नियंतरन के जिला नोडल पदाधिकारी डिप्यारों औ आर्थिराइटिस, नसों का सूपना, फ्रोजन शोल्डर, लिगमिन, कार्टलेज, स्पोर्ट्स इंजुरी, स्पाइनल कॉर्ड इंजुरी, हाथ पैरसुन लगना जैसी अन्य बिमारियों का इलाज करवाई डॉक्तर प्रवीन कुमार जह, फिजियो थेरेपिस्ट, एडवास नियूरो डाइग्नोस्टिक एंड फिजियो थेरेपी सेंटर, ग्रामीन बैन के नीचे, हतिया रोड, तिलका मानची भागलपुर, बिहार, कौकरे, 9431-446600 झाल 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 झाल, भागलपुर, जियूरो थेरेपाई तो आपके लिए बहुत जादा सुविदा जना कि किसी पास में आगर मलें, मार्केटिंग के लिए और रिलाक्स होने के लिए सलॉन को ज़रूर गूज करें स्पेशली ब्राइडल मेकप के लिए इन्होंने जो अरेंजमेंट्स किया हैं बागलपूर में गंगा का जलस्तर धीरे धीरे कम हो रहा है जबकि इससे पुरूब गंगा के बढ़ते जलस्तर के कारण ने चले इलाकों के कई जगों पर कटाउट सुरू हो गिया जिससे लोगों के बीच अपने आसियाने और खेत को लेकर काफी डर का माहौल बना हुआ वहीं भागलपूर के सबोर प्रकंड तरगत बाबूपूर में गंगा का पानी बढ़ने से तेजगती से कटाओ हो रहा है जिससे गाउं के लोग परिशानी की आसंका से भैवीत हैं बतादे कि बाबूपूर गाउं में सैकड़ो एकड़ खेतियर जमीन कटाओ की भेट चल चुकी है जिससे किसानों के सामने गंगीर समस्या खड़ी हो गई है उरे हलका द्राय बयार्य बताई तो पुरा से करता है कि अब यार्य नहीं चलता है तो कुछ कई कड़ी लगाए तो सबजी तो परवेल भृण भीन-डी बएघए ऐसल तो यहां फिर्वार में सिक्षा और सरकारी विद्यालियों की लचर बेवस्ता हमें सच चर्चा में रहती हैं जिसकी तस्वीर अक्सर देखने को मिलती रहती है लेकिन आब एक ऐसी तस्वीर सामने आई है जो आपको हैरान कर सकती है दरसल भागलपूर जिले में एक ऐसा सरकारी विद्याले है या कख्षा में पढ़ाई के दवरान 6 छातर अरटा लेकर पढ़ाई करते हैं वहीं वर्स 1941 इस्वी में स्थापित हुए इस विद्याले में छे कमरे बनाये गए थे जिसकी छट खफ रहल है और अब यह बिलकुल जर जर हो चुकी है। पानी टपकने के कारण स्कूल के कमरे में रखा बेंच डेस्क टेवल और लाकों का सामान बरबाद हो रहा है। बताया जा रहा है कि अंग्रेजी सासन के दोरान इस विद्याले ने देश को कई होनार चात्र और कई आईस अधिकारी विद्या है। लेकिन अब यह विद्याले अपने तारन हार की बाठ जो रहा है। पिलाल इस विद्याले में करीब 400 स्टुडेंट पढ़ाई करते हैं जो हमेशा किसी अनहोनी की आसंका के बीद पढ़ाई को विवस हैं। बना हुआ है। और उस समय से भी इस विद्याले में कोई सरकारी वर्क नहीं हुआ है। इसका अतास परा हुआ है। जो च्छत है वह जरजर है चुता है। बच्चे किसी तरह बैठते हैं जब बर्षा नहीं होती है। बर्षा होने के बाद इस रूम को बंद कर देते हैं। और किसी तरह उसको अड़जस्ट करके पढ़ाई करते हैं। सबसे बड़ा कि ये हमारे गउं का एक परतिष्ठा है। और ये जो इसकूल देख रहे हैं खड़े हैं तो लगता है कि सब मंथे बढ़े के पनी गिर रहा है। बच्चे बैठेंगे कहां 400 सारे 400 विद्यारती है यहां पर। और मंग तो बहुत दिनों से हम लोग कर रहे हैं। आप लोग के माध्यम से और कईक बार हम लोग ने हम लोग इसका मुद्दा उठाए। तभी तो हम लोग का भाजपाज अज्यू एक साथ ही थे। तभी भी हम लोग उने उठाया। अभी तो अब किसको कहें कहने में बनता नहीं। आप लोग के माध्यम से हम लोग बोलेंगे। एक तालिस का स्कूल है। हमारे पुर्बजाओं ने जो बनाया है। अंग्रेज के जबोने का है। और जो हम लोग का पुर्बज बनाके गया है। कारका एक पैसा नहीं है इसमें।